इस तो तक में आप सब का बहुत बहुत स्वागत है और आए जानते हैं 28 अक्तूबर 2017 का राशी फल हम सब के लिए क्या कहता है मेश राशी वाले नई उमंग और नई संभावनों के साथ अपने काम को आगे बढ़ाना चाहरे हैं पर कभी-कभी ये लगता है कि क्या औरों से आपको वो सहयोग मिल पाएगा जिसकी कि आप तमन्ना कर रहे हैं ऐसे में मन कुछ चिंतित रहे ऐसा हो सकता है रिशब राशी वालों की तकदीर आपका साथ निभाना चाहरे है पर आपके अंदर से वो भरोसा नहीं जागरत हो पारा कि क्या ऐसा हो पहेगा सचा ही ये है कि आप अपनी मेहनत से अपनी तकदीर को समार सकते इतन राशीवालों को अभी इस बात का आभास होता चला जा रहा है कि आगे बढ़ना मुश्किल हो जब भी कठनाईयों का दौर होता है तो मन का परिशान हो जाना भी सुभावे करें ऐसे में ही अपने मन को समझाने की ज़रूरत पढ़ती है गर्क राशीवाले जितना लोगों से जुड़ने की कोशिश करेंगे उतना लोगों से तालमिल बनाए रखने में मदद जुरूर मिलेगी कोशिश ये भी करनी पड़ेगी कि आप लोगों पर भरोसा करें कुम राशीवाले अगर संतुष्ट रहेंगे तो उसका सीधा असर आपके रिष्टों पर आजाएगा कोई प्यार का रिष्था भी इस वज़ए से बिगड सकता है क्योंकि आप किसी बात को लोगों से छुपाने की कोशिश कर रहे है कन्या राशीवालों का किसी प्यार के रिष्थे की और रुजान अच्छा है पर भरोसा नहीं हो पारा कि क्या आप किसी का दिल जीत पाएंगे यह आपके मन की बनाई हुई घबराट हो सकती है जिसमें कोई बड़ी सचाई नहीं है तुला राशीवालों को घर परिवार की खुशियां बनाए रखने की कोशिश तो करनी ही पड़ेगी अपनों के लिए समय भी निकालना होगा और जिंदगी की खुशियों को हर कीमत पर बनाए भी रखना होगा प्रिश्चिक राशीवाले थोड़ी सी मेहनत कर लेंगे तो आपके आर्थिक स्थिती बहतर हो जाएगी यह और बात है कि आपके बढ़ते हुए खर्चे संभली नहीं पा रहे है अचानक धनलाब के साधन भी बन सकते हैं जो आपको खुशी भी दे मकर राशीवाले लोगों की अच्छाई को पूरी तरह से समझ नहीं पा रहे है इसलिए लोगों से मिलते हुए सहयोग का भी कोई मतलब नहीं रह जाता आप खुद अपने लिए अपने हालाद को बेकाबू करते चले जा रहे हैं और यही ठीक नहीं है कुम राशीवाले भावुकता से जिस तरह का भी फैसला करेंगे उसमें गल्ती हो जाएगी इसलिए आपको हालाद पर भरोसा तो करना ही पड़ेगा कुछ न कुछ गलत होता चला जा रहा है ऐसा सोचना ठीक नहीं होगा मीन राशीवालों के लिए आर्थिक स्थिती बहतर हो रही है क्योंकि आपका प्रदर्शन आपकी मदद कर रहा है हालाद फिर भी कुछ ऐसे हैं कि आपको अपने काम या कारोबार में और ज्यादा पैसा लगाने की ज़रूरत पड़े अपना भिविश्य बनाने के लिए भी अपनी पढ़ाई की और ज्यादा ध्यान देना होगा आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद हर रोज की तरह आज भी एस्टो तक से जुड़ने के लिए मैं फिर हाजिर होंगा आपका द्यानेक राशिक फ़लने करें नमस्त्राइब